Welcome to our YouTube channel physical education with Nikhil. आज की इस वीडियो में हम उन मेथड्स के बारे में पढ़ने वाले हैं जिनसे strength इंप्रूव की जा सकती है। लास्ट वीडियो में हमने डेफिनेशन और टाइप्स ऑफ strength के बारे में पढ़ा था। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो आप टॉप राइट कॉर्नर पर क्लिक करके उस वीडियो तक पहुंच सकते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले यही रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा लास्ट तक देखें और अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो चलिए बिना समय गवाए बढ़ते हैं आज की वीडियो की ओर। तो सबसे पहला मेथड है Isometric Exercises. आइसोमेट्रिक एक्सरसाइज करके हम अपनी strength को इम्प्रूव कर सकते हैं। आइसोमेट्रिक एक्सरसाइज वो होती है जिसमें मसल्स पर टेंशन पड़ती है पर उसकी मूवमेंट में किसी भी प्रकार का चेंज नहीं आता, जिससे कि उसकी लेंथ भी सेम रहती है। आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन हमें कई बार देखने को मिलती है, जैसे कि वॉल को पुश करते समय भी आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन होती है जिसमें मसल में किसी भी तरह का चेंज नहीं आता और उसकी लेंथ भी सेम रहती है। Isometric Exercises की कई सारी एडवांटेजेस हैं, जैसे कि इस एक्सरसाइज से स्टैटिक strength डेवलप होती है और इसको करने में भी बहुत कम समय लगता है। इसके अलावा ये एक्सरसाइज किसी भी जगह पर की जा सकती है क्योंकि इसको करने के लिए किसी भी तरह की इक्विपमेंट की ज़रूरत नहीं पड़ती। आगे strength इंप्रूव करने का दूसरा मेथड है Isotonicexercises. Isotonic एक्सरसाइज एक ऐसी एक्सरसाइज होती है जिसमें मसल्स की कंट्रोल्ड कॉन्ट्रैक्शन और एक्सटेंशन होती है और इसमें जॉइंट्स भी मोबिलाइज रहते हैं, यानी जॉइंट्स एक जगह पर स्थिर होकर फ्रीली मूवमेंट कर पाते हैं। Isotonic एक्सरसाइज की एग्जांपल है जैसे कि स्क्वाट्स या फिर पुशअप्स करते समय हमारे मसल जो हैं उनकी लेंथ चेंज होती रहती है। आइसोटोनिक एक्सरसाइज की एडवांटेज है कि इससे मसल्स में strength डेवलप होती है और कई तरह की स्पोर्ट्स में आइसोटोनिक एक्सरसाइजेस को आसानी से अपनाया जा सकता है। Strength को इम्प्रूव करने का तीसरा मेथड है Isokinetic Exercises. तो आइसोकाइनेटिक एक्सरसाइज वो एक्सरसाइज है जो कि एक स्पेशली डिज़ाइंड मशीन्स के ऊपर परफॉर्म की जाती हैं। आइसोकाइनेटिक एक्सरसाइजेस में फ्लेक्सर और एक्सटेंसर दोनों प्रकार के मसल्स में मूवमेंट और कंटिन्यूस टेंशन होती है। फ्लेक्सर मसल्स वो होते हैं जो कि फ्लेक्शन करने में मदद करते हैं और एक्सटेंसर मसल्स वो होते हैं जो कि मसल्स की एक्सटेंशन करने में मदद करते हैं। इसकी एग्जांपल्स हैं जैसे कि साइकिलिंग, स्विमिंग, इन एक्टिविटीज़ में आइसोकाइनेटिक एक्सरसाइज होती है।
Isokinetic exercise के एडवांटेज हैं कि इससे डायनामिक और एक्सप्लोसिव दोनों तरह की strength डेवलप होती है और दूसरा ये एक प्लेयर को किसी भी प्रकार की गेम के लिए तैयार करती हैं। आगे हम इन तीनों प्रकार की एक्सरसाइज के प्रिकॉशन पढ़ लेते हैं। तो जिन लोगों को हार्ट की प्रॉब्लम है उनको इन एक्सरसाइजेज से परहेज रखना चाहिए क्योंकि इनसे ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद है कि आपको आज का टॉपिक क्लियर हो गया होगा। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो ऐसी ही और वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। एक बार हमारे चैनल पर भी विजिट ज़रूर करें, वहाँ पर हमने डिफरेंट डिफरेंट सब्जेक्ट्स की प्लेलिस्ट भी बनाई हुई है। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks for watching and take care.